प्रमुख अभिलेख वो सासक हाथी गूफा जो अभिलेख है वो कलिंग राजा खारवेल से सम्बंधित है जूनागड अभिलेख रुद्र दामन से सम्बंधित है नासिक अभिलेख गौत्मी बलसरी से और प्रयाग अस्तम अभिलेख जो है वह समंद्र गुप्ट से संबन्दित है एहोल अभिलेक की बात करते हैं पुल के सिंदूतिये से मंदसौर अभिलेक जो है मालवा नरेश यसो वर्धन से और ग्वालियर अभिलेक जो है वह परतिहार नरेश भोज से भीत्री वह जुनागड अभिलेक जो है वह असकंद गुप्ट से है और देवपरा अभिलेक जो है बांगाल साचक बीजाय सेंसे है नोट भारत वर्ष का सरपर्थम उलेक हाथी गुफाव अभिलेक में मिलता है जो कलिंग राजा खारवेल से सम्मद्धित है इसको एक ट्रिक के माध्यम से याद करने के लिए हाथी गुफाजो है हाथी कभी खर नहीं खाता कलिंग राजा खारवेल हाथी कभी खर नहीं खाता वह पेरों के पेरों को खाजाता एक पिर को चट जाता है, दुसरे पिर को भी चट जाता है, तब ही उसका भूख मुझता है तो यह खर खाने वाला हाथ ही नहीं, तो खारवेल, कलिंगराजा खारवेल जूनागड, जून के महीना में ही रुद्रदावन, मतलब रुद्रा भी सेख होता है तो यहाँ पे जून के महिना में रुद्रा भी सेखता है तो यह आपको याद हो जाएगा कि जून के महिना में ही रुद्रा भी सेखता है जूनागण मतलब रुद्र दावन नासी कभी लेक यह गौत्मी बलसरी से जिसके पास बल है वह उस पर आक्रमन करने वाले को नास कर देता है नास कर दिया नासिक गौत्मी बल्सरी अगला है परियाग अस्तंभ लेख परियाग क्या है एक समुंद्र और दो नदियों का मिलन है अर्थात एक समुंद्र की तरह है तो यहाँ पर याद करने के माध्यम से आप इसको समुंद्र गुप्त कह सकते हैं परियाग अस्तंभ मतलब परियाग जो है प्रियाग को हम समुंद्र गुप्त के नाम से जान सकते तो यहां पर परियाग को समुंद्र कुप्त प्रडूस समुंद्र अगि हएंगों फोल अभिलयक अगर होल करना है और होल कर दिजिए उसमें इक बीज ड्लाल दिज्यम्कूृद लिजर मेंटेशन हो जाएका तो वह पेर यह वहां से खिल के ऊपर आ जाएगा अर्था तो उसका फ्रोमेंटेसन है तो फूल करने के बाद वो पुलकेसित हो जाता है पुलकेसित मंद मंद सौर महसे मौलवा नरेश यसोवर मन जो धीरे धीरे चलेगा मंद सौर वह यस की प्राप्ति करेगा गुथा लिएर अभीलेक पता चला है कि गुथा जहां की गुथा Seglu अरहों को लोकल जगह पर भौज नहीं हो रहा है गुथा नरेशबो गुथा नहां होंगे बाबा गौलियर में होंगे तो चलो ने गौशलियर प्रतिहार भोज करेंगे नरेस भोज प्रतिहार नरेस भोज भीत्री वो जूनागम रहे भीत्री जो जीनागम The गोन ुमिअ उसमें अंदर में कंध है uw असकंद गुप्त की तो डेव पाड़ा बिजय सेन इतना वह भब विशाल है कि वह बिजय की प्राप्ति करता है देव पराविलेक जो है वह बिजय से समझते थे तो इस तरह से आपको यह सब याद हो गए होंगे और भारत वर्ज का सर पर्थम अभिलेक खाती गुपा है तो यह भी आपको याद हो गया तो जय हिन जय भारत